स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज का ये वीडियो क्लास टेंथ के विद्यार्थी के लिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों आज आप सभी का विज्ञान यानी कि साइंस का जो बोर्ड परीक्षा है, ठीक है, और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लेकर आ चुका हूँ पैंतीस ऐसे शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस, ठीक है, जिसमें से दोस्तों आपका आठ एग्जाम में छप चुका है और आपका यहाँ से बारह नंबर पक्का होने वाला, ठीक है। अगर दोस्तों आप आज का ये वीडियो, अभी का ये वीडियो देख के, ठीक है, नौ पैंतालीस में एग्जाम देने जाते हो तो दोस्तों आपका जो बारह नंबर कोई नहीं छीन सकता, ठीक है, बारह नंबर आज की इस वीडियो से आपको पक्का है। तो दोस्तों वीडियो पे कंप्लीटली बने रहिएगा, जितना भी प्रश्न वो आपका अति लघु उत्तरीय वेरी शॉर्ट आंसर है, तो हम लोग ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग जो वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस को देखते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग पैंतीस को सोल्व करेंगे और आपका आठ को छप चुका है, जिसमें आपको छः को कहीं जवाब देना और बारह नंबर आज की इस वीडियो से पक्का, ठीक है। आज दोस्तों एग्जाम जाने से पहले इसको जो देख लीजिए, ठीक है, एग्जाम देने से पहले। पहला प्रश्न का था विभवांतर की एस आई इकाई क्या है, ठीक है, एस आई मात्रक क्या है, उस उपकरण का नाम बताइए जो चालक चालक है टर्मिनल के बीच विभवांतर को बनाए रखने में मदद करता है, ठीक है। लिखिएगा विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट है, ठीक है, बैटरी चालक के टर्मिनल के बीच जो है विभवांतर को बनाए रखने में मदद करता है, ठीक है, इस प्रकार से आंसर को लिखिएगा, विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट है। चलिए दो नंबर दोस्तों पूछा है एमीटर का प्रयोग कौन सी भौतिक राशि को मापने में की जाती है, इस विद्युत परिपथ में किस तरह संयोजित की जाती है, ठीक है। देखिए अमीटर का प्रयोग दोस्तों कौन से भौतिक राशि को मापने के लिए जाते हैं, सबसे पहले इसको समझ लिए, जो विद्युत धारा, ठीक है, विद्युत धारा जिसको हम लोग आई से इंडिकेट करते हैं उसको मापने के लिए हम लोग एमीटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों बोलता है कि इस विद्युत परिपथ में किस तरह संयोजित किया जा सकता है, तो दोस्तों यहाँ पर लिखे कि एमीटर का प्रयोग, ठीक है, विद्युत धारा को मापने के लिए किया जाता है, इसे विद्युत परिपथ में श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है, ठीक है, इस प्रकार से लिखिएगा। चलिए तीन नंबर दोस्तों कहता है कि सोल्डर जो एक मिश्र धातु है तो वह किन किन धातुओं से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो सोल्डर दोस्तों एक आपका जो है टीन और लेड दो प्रकार के जो मिश्र धातुओं से बनाकर सोल्डर को तैयार किया जाता है, ठीक है। सोल्डर को दोस्तों टीन जिसको एस एन कहते हैं, ठीक है, और आपका लेड जिसको पीबी कहते हैं, ये दोनों का मिश्रण से दोस्तों हम लोग जो है सोल्डर को बनाते हैं। चलिए चार नंबर दोस्तों कहता है एथिन का आणविक सूत्र आपका सी टू एच फोर है, तो इसमें से कौन से सहसंयोजी संबंध है, ठीक है। तो इसमें दोस्तों दो को कार्बन है, ठीक है, परमाणु के बीच द्विबंध तथा कार्बन और हाइड्रोजन परमाणु के बीच एकल बंध होगा, ठीक है। चलिए आगे दोस्तों नेक्स्ट आपका पांच नंबर प्रश्न कहता है स्त्रियों और पुरुषों में पाए जाने वाले लिंग गुणसूत्र कौन कौन से हैं। तो स्त्री में दोस्तों आपको पता है कि एक्स गुणसूत्र पाया जाता है, जबकि पुरुषों में दोस्तों जो गुणसूत्र है, ठीक है, एक्स वाई पाया जाता है, इसको लिख लीजिए, ठीक है। पुरुषों में जो गुणसूत्र है एक्स वाई पाया जाता है, इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए छह नंबर दोस्तों कहता है पारितंत्र के अजैव घटक का उदाहरण दीजिए, ठीक है। तो जल, मृदा, वायु आदि पारितंत्र के जो है क्या है, परितंत्र का अजैविक घटक है, इस प्रकार से लिखिएगा। चलिए सात नंबर दोस्तों कहता है प्रत्येक पोषी स्तर का पोषी स्तर पर उपलब्ध कार्बनिक पदार्थ का कितना प्रतिशत अगले स्तर में पहुंचता है, ठीक है। इंग्लिश वाला था, इसको हम काट दिए, खाली हिंदी में क्वेश्चन लिखा है, ठीक है। प्रत्येक पोषी स्तर पर उपलब्ध है, ठीक है, कार्बनिक पदार्थ का कितना प्रतिशत अगले स्तर में पहुंचता है, तो प्रत्येक पोषी स्तर का जो उपलब्ध कार्बनिक पदार्थ है वो केवल दस परसेंट ही अगले स्तर में पहुंच जाता है, अगले जनरेशन में, ठीक है। चलिए आठ नंबर दोस्तों कहता है ओम के नियम के आधार पर विभवांतर तथा विद्युत धारा में संबंध लिखिए, एक एम्पियर को परिभाषित कीजिए, ठीक है। तो देखिए ओम के नियम के अनुसार चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें प्रभावित विद्युत धारा के समानुपाती होती है, यानी कि भी जो समानुपाती होगा आई का, ठीक है। अगर समानुपाती का सिंबल दोस्तों हम लोग हटाएंगे तो भी बराबर हम लोग I R देते हैं, ठीक है। चलिए, और ये जो ओम का जो प्रश्न है दोस्तों आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है तो आज आपके पाँच नंबर का प्रश्न में देखने को मिले, तो इसको याद कर लीजिए, ठीक है। और इसके बाद हम आपको एक और सब्जेक्ट का वीडियो देंगे जो कि लॉन्ग क्वेश्चंस कराएगा, उसको देख के जाइएगा। चलिए, उसके लिए सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। जबकि दोस्तों एक जबकि किसी चालक से एक सेकेंड में एक कूलम आवेश विद्युत धारा प्रवाह होती है तो उसे एक एम्पियर विद्युत धारा कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट नौ नंबर कहता है किसी चालक की लंबाई में परिवर्तन का, ठीक है, उसके प्रतिरोधक का पर क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए किसी चालक की लंबाई में परिवर्तन का उसके प्रतिरोध और प्रतिरोधकता पर क्या प्रभाव पड़ता है। प्रतिरोध और प्रतिरोधकता दोनों अलग अलग चीज़ें, ठीक है। जैसे कि इसका एसआई मात्रक ओम होता है, इसका एसआई मात्रक आपका ओम मीटर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जैसे लिखे किसी चालक की लंबाई को बढ़ाने पर प्रतिरोध बढ़ जाता है, जबकि लंबाई कम करने पर प्रतिरोध घट जाता है। किसी चालक के प्रतिरोध उसकी लंबाई पर निर्भर नहीं करती है, साफ साफ हम लिख दिए हैं, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं दोस्तों दस नंबर, ठीक है। अमलगम किसे कहा जाता है, लिखिएगा ऐसा मिश्र धातु जिसमें दोस्तों एक धातु पारा होता है उसे अमलगम कहते हैं, यानी कि ऐसा धातु, ऐसा मिश्र धातु, ठीक है, जिसमें एक आपका क्या होता है, एक पारा होता है जो कि मिश्र, एक आपका पारा होता है जो कि आपका धातु से अभिक्रिया करता है, उसको हम लोग अमलगम कहते हैं, ठीक है। ग्यारह, जीवों में पाई जाने वाली विभिन्नता का क्या लाभ है। तो दोस्तों यहाँ लिखे कि जीवों में जैव जीव जैव विविधता पारितंत्र को स्थिर प्रदान कर पारिस्थितिक संतुलन को बरकरार रखती है। पौधे तथा जंतु एक दूसरे को खाद्य श्रृंखला तथा, ठीक है, खाद्य जाल द्वारा जुड़े होते हैं। एक प्रजाति की विलुप्ति होने से दूसरे जीवन को प्रभावित करती है। तो इस प्रकार से इसका उत्तर को लिख लीजिएगा जैव विविधता के बारे में जो भी जानते हैं, ठीक है। बारह, समवृत्ति अंग किसे कहते हैं। जितना प्रश्न बता दो उसको देख के जाइए, एक बार कम से कम देख के जाइए, कुछ ना कुछ याद होगा उसको लिख के आइएगा, ठीक है। तो समवृत्ति अंग किसे कहते हैं, ऐसा अंग जो संरचना में अलग अलग होता है पर उनका कार्य एक होता है, जैसे कि पक्षी के पंख और कीट के पंख, ठीक है। देखिए समवृत्ति अंग का मतलब क्या होता है आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि ऐसा चीज जो कि दोस्तों उसका अलग अलग संरचना अलग है लेकिन कार्य उसका काम एक है। जैसे कि आप पक्षी के पंख, अगर पक्षी का जो पंख है वो आसमान में उड़ता है, उसी प्रकार से कीट का पंख भी आसमान में उड़ेगा, यानी कि दोनों का काम एक ही है लेकिन संरचना अलग है। पक्षी कुछ इस प्रकार का चलती है और आपका पतंग कुछ इस प्रकार का उड़ता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट।
ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, ठीक है, बारह बारह हो गया, तेरह नंबर। आप अपने व्यवहार का एक उदाहरण दें जो बताता है कि आप पर्यावरण के मित्र हैं। तो मैं बाजार जाते समय खुद का थैला ले जाता हूँ और प्लास्टिक का प्रयोग कम से कम करता हूँ। प्लास्टिक एक अजैविकरण निम्नीकरण पदार्थ है, इसका जो विघटन नहीं होता है तो यह पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। इस प्रकार से लिखिएगा क्योंकि प्लास्टिक ऐसा चीज़ है दोस्तों जल्दी विघटित नहीं ही होता है, ठीक है। चलिए आगे दोस्तों चौदह नंबर कहता है जीवाश्म क्या है, ठीक है। तो लाखों अथवा करोड़ों साल यानी कि हजारों साल पहले पाए जाने वाले जीवों के परिरक्षित कठोर अवशेष चट्टानों पर पैरों के निशान मिट्टी में बने मृत जीवों के सांचे आदि को जीवाश्म कहते हैं। पंद्रह नंबर दोस्तों कहता है वंशानुगत लक्षण से क्या तात्पर्य है, ठीक है। वंशानुगत लक्षण यानी कि जो आपका पीढ़ी से पीढ़ी दर पीढ़ी जो आपका लक्षण चलते आ रहा है, ठीक है, यानी कि डीएनए कुछ ना कुछ मिलेगा, ठीक है, गुणसूत्र। तो माता पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी उनके संतानों में स्थानांतरित होने वाले लक्षण को वंशानुगत लक्षण कहते हैं। या डीएनए पर निर्भर करता है या एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक स्थानांतरित होती है और यह पूर्णतः डीएनए पर निर्भर करता है, ठीक है। सोलह नंबर दोस्तों कहता है एक खाद्य श्रृंखला का उदाहरण है। देखिए पादप, कीट, मेढक, सर्प, चील। जो पादप है दोस्तों ये आपका क्या तो प्रथम उत्पादक है, ठीक है, लेकिन इसका बाद जो आपका आता है वह अंत में वो चील। चील दोस्तों अंतिम उत्पादक है, पादप पहला उत्पादक है और पादप को खाएगा कीट मकोड़ा, कीट को खाएगा मेढक, मेढक को खाएगा सांप, सांप को खाएगा चील। तो इस प्रकार से इसका कुछ चलता है खाद्य श्रृंखला, ठीक है। इस प्रकार से लिखेगा। इसमें पादप जो है उत्पादक है जबकि प्रथम उपभोक्ता भी है और चील जो है क्या है उपभोक्ता है, ठीक है। इस प्रकार से लिख लीजिएगा अंतिम उपभोक्ता, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों सत्रह नंबर, विद्युत धारा का एस आई मात्रक लिखिए। किसी चालक में विद्युत धारा मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो विद्युत धारा का एस आई मात्रक एम्पियर होता है। किसी चालक में विद्युत धारा मापने के लिए अमीटर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार से इसको लिखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग अठारह अठारह नंबर दोस्तों का था प्रतिरोध की एस आई मात्रक लिखिए। किसी तार का प्रतिरोध उसकी लंबाई पर निर्भर करती है, हाँ या नहीं में बताना है। तो प्रतिरोध का एस आई मात्रक क्या होता है? प्रतिरोध का एस आई मात्रक कौन लिखा है, यहाँ पर लिख लीजिएगा ओम होता है। हाँ, किसी तार का प्रतिरोध उसकी लंबाई पर निर्भर करता है, ठीक है। चलिए आगे दोस्तों उन्नीस नंबर कहता है कि दो ऐसे धातुओं का नाम बताइए जिसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। तो देखिए सोडियम, पोटासियम और मैग्नीशियम, तीन गो ऐसे धातु जिसको हम चाकू से काट सकते हैं। दो को पूछा है, दो का नाम दे दीजिए। चलिए बीस number C H three C O C H three, ठीक है, सी टू एच फोर में कौन सा प्रयोगात्मक समूह उपस्थित है? तो सी थ्री सी और सी एच थ्री में कीटोन, और दोस्तों इसमें आपका जो है, ठीक है, क्या है, तो सी टू एच फोर में एल्किन प्रयोगात्मक समूह उपस्थित है, इसको लिख लीजिएगा। चलिए इक्कीस प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक लिखे या और क्या यह चालक की लंबाई पर निर्भर करती है? तो प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक ओम मीटर होता है, यह चालक की लंबाई पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है।
और यहाँ क्या पूछा था, यहाँ पर हम लोग देखिए फॉल्ट हो गया थोड़ा। प्रतिरोध के एसआई मात्रक के लिए किसी धार का प्रतिरोध उसकी लंबाई पर निर्भर करती है। यहाँ पर क्या पूछा है, या चालक की लंबाई पर निर्भर करती है, नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ दोस्तों देखिए ऑप्शन नंबर है यहाँ इसमें आपका नहीं होगा, ठीक है, इसमें नहीं लिखे नहीं, किसी तार का प्रतिरोध उसकी लंबाई पर निर्भर नहीं करती है। अगर तार ज़्यादा होगा तो प्रतिरोध भी ज़्यादा होगा, ठीक है, तार का लंबाई कम होगा तो प्रतिरोध भी आपका कम लगेगा, ठीक है, इस प्रकार से लिखिएगा। चलिए बाईस नंबर, घरेलू उत्पाद घरेलू विद्युत परिपथ में, ठीक है, परिपथों में स्रोतों के समानांतर क्रम में विद्युत उपकरण को जोड़ने के दो लाभ लिखे। तो समांतर क्रम में दोस्तों जो जोड़ने के दो लाभ निम्नलिखित है, प्रत्येक उपकरण को पूर्ण बैटरी वोल्टेज मिलता है और एक उपकरण बंद अथवा खराब होने पर अन्य उपकरण खराब नहीं होगा, अगर इसको आप समांतर क्रम में जोड़ेंगे तब, ठीक है। चलिए अब पार्श्व क्रम में जोड़ेंगे तो ये उल्टा। ऐसे दोस्तों नेक्स्ट बोलता है तेईस नंबर के दो ऐसे धातु का नाम बताइए जिसे हथेली पर रखते ही पिघल जाए, ठीक है, यानी कि इतना उसका गलनांक कम होता है, ठीक है, ज़्यादा होता है कम, ठीक है, कम होता है कि वो कम से कम तापमान पर वो गल जाता है। देखिए गैलियम, गैलियम और सीजियम जो ऐसे दो ऐसे धातु है जिसको आप हथेली पर रखेंगे तो वो गल जाता है, ठीक है। आगे दोस्तों हम नेक्स्ट बढ़ते हैं तो चौबीस नंबर निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक संकलन अभिक्रिया दर्शाता है, C two H six, C three H eight, C three H six, two H two, ठीक है। तो सी थ्री एच सिक्स और सी टू एच टू संकलन अभिक्रिया दर्शाएगा, क्योंकि संकलन अभिक्रिया एक ऐसा अभिक्रिया जिसमें असंतृप्त हाइड्रोकार्बन किसी उत्प्रेरक की उपस्थिति में, ठीक है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन यानी कि एल्केन का निर्माण करता है। आगे दोस्तों पच्चीस, अनुवांशिकता से आप क्या समझते हैं? तो माता पिता के गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित होना ही अनुवांशिकता कहलाता है, जो कि पूर्णतः डीएनए पर निर्भर करता है। छब्बीस नंबर दोस्तों का था ओजोन परत की क्षति के लिए कौन से रासायनिक उत्तरदायित्व है? तो ओजोन परत की क्षति के लिए दोस्तों प्रमुख रूप से क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसको हम लोग सी एफ सी कहते हैं, ठीक है, सी एफ सी, ठीक है, उत्तरदायित्व। इसके अतिरिक्त हाइड्रोजन ऑक्साइड, मीथेन समेत बहुत सारे गैस जो इसके लिए जिम्मेवार गैस है, ठीक है। चलिए सत्ताईस, उपार्जित लक्षण किसे कहा जाता है? वैसे लक्षण जिससे, ठीक है, कोई जीव अपने जीवन काल में अर्जित करता है, उपार्जित लक्षण कहलाता है। मतलब कि अगर, अगर आप इंजीनियर बन रहे हैं, ठीक है, डॉक्टर बनना चाहते हैं, तो आप तो बचपन में डॉक्टर, बचपन से ही डॉक्टर नहीं है, आप, आप जो पृथ्वी पर आए, पृथ्वी पर आने के बाद कुछ स्किल प्राप्त किए हैं, उसी को उपार्जित लक्षण कहा जाता है, ठीक है। अट्ठाईस नंबर, विद्युत आवेश का एस आई मात्रक लिखे, एक इलेक्ट्रॉन पर कितना विद्युत आवेश होता है? तो विद्युत आवेश का एस आई मात्रक कूलम होता है, और एक इलेक्ट्रॉन पर दोस्तों वन पॉइंट सिक्स इंटू दस का पावर, ठीक है, माइनस उन्नीस कूलम आवेश होता है, ठीक है। चलिए उनतीस नंबर का था, वोल्ट मीटर का प्रयोग कौन सी भौतिक राशि मापने के लिए की जाती है, इसे विद्युत परिपथ में किस तरह से संयोजित किया जाता है? लिखिएगा, वोल्ट मीटर का प्रयोग दोस्तों विभवांतर मापने के लिए किया जाता है, इसे विद्युत परिपथ में पार्श्व क्रम में जोड़ा जाता है, ठीक है। तीस नंबर, एक ऐसी धातु का उदाहरण दीजिए जो कमरे के ताप पर द्रव की अवस्था में पाई जाती है। तो पारा दोस्तों एक ऐसा धातु हो जाएगा तो कमरे के ताप के द्रव अवस्था, द्रव अवस्था में पाई जाती है, ठीक है।
इकतीस, एल्केन का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो एल्काइन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N, ठीक है, C N H two N minus two, ठीक है। चलिए, मेंडल ने दोस्तों अपने प्रयोग के लिए किन से कौन से पौधे को चुना था? तो वो आनुवंशिकता का खोज किया था, ठीक है। तो वो दोस्तों मटर के पौधे को चुना था। तो इस प्रकार से लिखे हैं, मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधे को चुना। तैंतीस नंबर, जैव निम्नीकरण पदार्थ का उदाहरण है। तो जैव निम्नीकरण में हो जाएगा कागज, लकड़ी, सूती कपड़ा आदि, इस प्रकार का जितना भी पदार्थ वो जैव निम्नीकरण में आता है, ठीक है। चौंतीस, उत्पादक अपनी ऊर्जा के लिए किस पर निर्भर करता है? तो उत्पादक अपनी ऊर्जा के लिए जल, सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड अन्न पर निर्भर करता है, क्योंकि इससे उसको ऊर्जा मिलती है, रोशनी मिलती है, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट आपका जो कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, और इसको पूरा देख लीजिए, एग्जाम में तहलका मचा दीजिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं, और कुछ क्वेश्चन आने वाले उसको देख लीजिए, सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए, ठीक है। सब्सक्राइब नहीं किया तो और जितना दोस्तों उनको जरूर से कीजिए। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।